नमस्कार, AKM electrical HVAC में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के टॉपिक पर हम लोग डीएक्स यूनिट और पैकेज एसी का पावर वायरिंग डायग्राम जानेंगे। तो डीएक्स यूनिट और पैकेज एसी का जो है पावर डायग्राम के लिए कौन-कौन से इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट लगते हैं, पहले ये देख लीजिए आप लोग। सबसे पहले यहाँ पर हमारा ये ब्रेकर है, ठीक है ना। ये ब्रेकर के बाद से ये हमारा है कॉन्टेक्टर, ये कॉन्टेक्टर है, ठीक है। कॉन्टेक्टर में ओवरलोड रिले फिक्स है, ये देख रहे हैं, ये ओवरलोड रिले है जो डाउन साइड में है, ठीक है ना। और ये भी कॉन्टेक्टर है, ठीक है, और ये ओवरलोड रिले है, ठीक है ना, ये ओवरलोड रिले है। यहाँ पर ये सिंगल फेस प्रोविंटर है, ठीक है ना, सिंगल फेस प्रोविंटर, बढ़िया से ध्यान से दीजिएगा, ये सिंगल फेस प्रोविंटर है। ये हमारा है ट्रांसफार्मर, ठीक है ना। ये ट्रांसफार्मर का काम क्या है, ये जो है हमारा 24 वोल्ट जो है, 24 वोल्ट सप्लाई के लिए, सप्लाई के लिए हम लोग यूज करते हैं, जो thermostat को दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप लोग इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट देख लीजिए, जहाँ पर ये हमारा ये ब्रेकर है, ठीक है ना, यहाँ पर कहीं आइसोलेटर भी रहता है, ठीक है। ये हमारा कॉन्टेक्टर हो गया, ठीक है। कॉन्टेक्टर के बाद से ये ओवरलोड रिले, ओवरलोड रिले, फिर ये कॉन्टेक्टर हो गया, ये ओवरलोड रिले, ये सिंगल फेस प्रोविंटर, ये हमारा ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो ये जो है पैकेज एसी और डीएक्स यूनिट में जो है पावर का काम के लिए, पावर अगर सप्लाई आप चला रहे हैं तो इतना जो है इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट लगेंगे, ठीक है ना। और कंट्रोल के लिए तो और कुछ इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट लगते हैं, ठीक है ना। कंट्रोल के लिए और कुछ इलेक्ट्रिकल पार्ट लगेंगे, तो कंट्रोल के लिए आप पावर के लिए, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर पावर वायरिंग डायग्राम जानेंगे कि पावर का वायरिंग किस प्रकार होता है, डायग्राम के थ्रू एक एक करके। जो भी फ्रेंड्स हमारे इस चैनल को देख रहे हैं, जो नए देख रहे हैं, इलेक्ट्रीशियन हो, टेक्नीशियन हो, कंट्रोल टेक्नीशियन हो, सबके लिए जो है एकदम बेस्ट जो है ये यहाँ पर जो है सजेशन है। आप हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। जो भी फ्रेंड एकदम स्टडी के थ्रू वन बाय वन करके आपको पूरा वायरिंग डायग्राम बताया जाएगा और वायरिंग कनेक्शन कैसे होता है ये भी आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल को नए देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है। जो भी फ्रेंड्स को अगर कहीं भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करना है, ठीक है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स अब देखिए इसको, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर ये हमारा कॉन्टेक्टर है। खूब बढ़िया से ध्यान से देखिए कॉन्टेक्टर में कौन कौन सा पॉइंट है। यहाँ पर देख रहे हैं आप, यहाँ पर थर्टीन, फोर्टीन, ये एन ओ, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू, यानी कि इक्कीस और बाईस, ठीक है ना, एन सी। ये हमारा कॉन्टेक्टर का ए वन पॉइंट ए टू। ये है हमारा ओवरलोड रिले, ठीक है ना। ये ओवरलोड रिले के है यहाँ पर 98 और 97 जो है एन ओ है, ठीक है ना। 98 और 97 एन ओ है, और यहाँ पर 95 और 96 एन सी है, ठीक है। तो जहाँ तक आप देख रहे हैं पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा। देखिए इसमें क्या होता है, एक ऑटो और मैनुअल का एडजस्ट होता है। ऑटो मैनुअल का एडजस्ट करने वाला ये है, ठीक है ना, ये ऑटो मैनुअल का एडजस्ट करने वाला है, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिएगा। उसके बाद से जो है एम्पियर सेट करने के लिए भी, एम्पियर सेट करने के लिए भी यहाँ पर दिया गया है। इसमें आप एम्पियर इसको घुमा के आप सेट कर सकते हैं, ठीक है ना। ये जो भी आप देख रहे हैं ये पूरा एम्पियर को आप सेट कर सकते हैं, ये पूरा बढ़िया से इससे ऐसे टेस्टर लगा के एडजस्ट आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। बढ़िया से एकदम पूरा वीडियो को देखिएगा। अब ये हमारा देखिए, ये भी कॉन्टेक्टर है और ये भी कॉन्टेक्टर है, दोनों कॉन्टेक्टर है। एक कॉन्टेक्टर ये हमारा जो है ब्लोअर के लिए और एक कॉन्टेक्टर हमारा कंप्रेसर के लिए, ठीक है ना। और सिंगल फेस प्रोविंटर और ट्रांसफार्मर से हम लोग कंट्रोल यूज करेंगे, ठीक है ना, कंट्रोल का। और ये हमारा ब्रेकर हो गया। अब देखिए पहले आप लोग डायग्राम देखिएगा कि डायग्राम के थ्रू कैसे कैसे काम हो रहा है, ठीक है ना। डायग्राम के थ्रू एकदम चलेगा। देखिए यहाँ पर एच वी टी बी, कहीं भी जाइएगा आप इंटरव्यू देने, कहीं भी आप जाते हैं तो आपको ये हंड्रेड परसेंट आपको ये दिखाया जाएगा, आपसे पूछा भी जाएगा भाई कैसे ये आप काम कर रहे हैं, किस प्रकार कौन क्या है। तो यहाँ पर एच वी टी बी यानी कि हाई वोल्टेज टर्मिनल ब्लॉक इसको बोला जाता है, एच वी टी बी, ठीक है। तो इसका जो है हम पहले सप्लाई यहाँ पर देंगे, तो एच वी टी बी के बदले में हमने यहाँ पर ये हमारा ब्रेकर है। अब ब्रेकर का ये एच वी टी बी का यहाँ पर ये देख रहे हैं एच वी टी बी, ठीक है ना, हाई वोल्टेज टर्मिनल ब्लॉक, ठीक है ना। हालांकि इसको जो है कनेक्टर बोलते हैं, कनेक्टर स्ट्रिप, इसको कनेक्टर बोलते हैं। ध्यान में रखिएगा, ये, ये जो है कॉन्टेक्टर है, इसको कॉन्टेक्टर बोलते हैं, ये कनेक्टर स्ट्रिप है, ध्यान रखिएगा। लेकिन हम बना रहे हैं तो इसको एच वी टी बी यानी कि आप कहीं भी जाइएगा तो हाई वोल्टेज टर्मिनल ब्लॉक ही बताइएगा अगर आपसे क्लाइंट पूछता है तो, ठीक है। तो उसके अनुसार से एच वी टी बी से अनुसार से हमारा आर वाई और बी तीनों कहाँ जा रहा है, कॉन्टेक्टर में, ये वाला कि ये कॉन्टेक्टर है, ठीक है ना। तो एक एक करके हम आपको वायरिंग समझाएंगे और वायरिंग करके देखेंगे और ड्राइंग भी आपको समझाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग आर वाई बी का सप्लाई जो है हम लोग इसमें डालेंगे, किसमें, एच वी टी बी में। अब ध्यान में देखिएगा, ध्यान से पूरा वीडियो। एच वी टी बी में सप्लाई हम लोग आर वाई बी तीनों दे देंगे, ठीक है ना। तो एच वी टी बी का सप्लाई हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं, ध्यान रखना है इसको। एच वी टी बी का सप्लाई एकदम अच्छे तरीके से कनेक्ट करना है, एक एक वायर को बहुत विशेष ध्यान देना है। जो भी technician, electrician, H V A C technician, control technician, सबके लिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ज़रूर, ठीक है। तो ये एच वी टी वी जो है ये हमारा जो है, अब देखिए यहाँ से आपको जो है सीधा कहाँ देना है, तो ये कॉन्टेक्टर में, ये कॉन्टेक्टर आप देख रहे हैं, ये कॉन्टेक्टर में, तो ये हमारा कॉन्टेक्टर है। Same procedure R Y B, ठीक है ना। ध्यान देना है कि रेड में रेड रहना चाहिए, यहाँ पर आर हो गया और उसके बाद से वाई और ये हमारा बी, ठीक है। ये आर वाई बी अच्छे तरीके से इसको यहाँ पर टाइट कर लेना है। उसके बाद से ये जो हमारा जो ये यहीं से पावर हम उठाएंगे, जो कि ड्राइंग में फिर देख रहे हैं कि दूसरे वाले कॉन्टेक्टर पर भी आर वाई और बी, ठीक है ना, तीनों दिया जा रहा है। दूसरे वाले कॉन्टेक्टर पर भी आर वाई बी, ठीक है, यहीं से हम आर वाई बी का दे दे रहे हैं कनेक्शन, ठीक है ना। यहाँ पर हमारा आर बड़ी अच्छे तरीके से वायर को कनेक्ट भी करना है इसी कॉन्टेक्टर में से ही, ठीक है। क्योंकि हम ड्राइंग बनाए हैं इसलिए ऐसा बनाए हैं, और कनेक्शन जैसा हम कर रहे हैं वैसा ही होता है, ठीक है। अब वाई, वाई को देना है तो वाई में भी हम दे देंगे, ठीक है। बेहतर तरीके से वायरिंग करना है आपको, बढ़िया से वायरिंग करना है। जैसे वाई को हम कनेक्ट कर दे रहे हैं, वाई को ध्यान से पूरा देख के एक एक करके एक बार आप पूरा ध्यान से देखिएगा, कहीं भी इंटरव्यू फेल आप नहीं हो सकते हैं, ठीक है। अब आ गया बी, ठीक है ना। तो बी में जैसे हमारा ये भी है, और कहीं भी सीरीज से हम इसको चेक चेक भी कर सकते हैं। बिना चेक किए हुए पावर को सप्लाई ऑन नहीं करना है। अगर मल्टीमीटर है तो आप मल्टीमीटर से चेक जरूर करेंगे, ठीक है। उसके बाद ही आप इसको सप्लाई दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आर वाई बी दोनों जो है हमारा ये कॉन्टेक्टर में फिक्स कर देना है, इस कॉन्टेक्टर को सप्लाई देना है, इसमें से ही इसको, जो कि ड्राइंग में हम इसको दे रहे हैं, ठीक है ना। ड्राइंग में दे रहे हैं तो फिर हमारा रेड को रेड में इसको लेके आइए। देखिए ध्यान रखना है कॉन्टेक्टर को सप्लाई कहाँ कहाँ देना है, रेड को इसमें, येलो को फिर इसमें, ठीक है, बढ़िया से। अब ब्लू को भी इसी में देना है, ठीक है ना, ब्लू को भी इसमें, जैसे ये हमारा आर वाई बी हो गया, ठीक है। और उसके बाद से हम सिंगल फेस प्रोमिंटर को सप्लाई देंगे, उसके बाद से सिंगल फेस प्रोविंटर को सप्लाई देंगे। तो सिंगल फेस प्रोविंटर में भी यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर L one, L two, L three, ठीक है ना। तो ये हमारा सिंगल फेस प्रोविंटर काम क्या करता है कि यह जो है फेस फेलियर आपका अंडर वोल्टेज, ओवर वोल्टेज, आप फेस सीक्वेंस को डिटेक्ट करता है ये single phase प्रोविंटर, अंडर वोल्टेज, ठीक है ना, ओवर वोल्टेज और फेस सीक्वेंस को भी डिटेक्ट करता है, ठीक है। ध्यान देखिएगा, ये हमारा सिंगल फेस प्रोमीटर है। अब ध्यान से देखिए, सिंगल फेस प्रोमीटर, ठीक है। तो इसमें जो है एक सिस्टम रहता है, ये देख रहे हैं आप सिंगल फेस प्रोमीटर। अब ध्यान से देखिएगा इस बात को, ये सिंगल फेस प्रोमीटर में भी हमको supply L one, L two, L three देना है। तो यहीं इसी कॉन्टेक्टर से उठा के इसको सप्लाई हम दे देंगे, ठीक है ना। तो पहले जो है हम इसमें सप्लाई दे देते हैं। और सिंगल फेस प्रोविंटर से हमको ट्रांसफार्मर में देना है, सिंगल फेस प्रोविंटर से इसको ट्रांसफार्मर में, जो कि आप ये ड्राइंग देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या करेंगे, अब इसको जो है सिंगल फेस प्रोविंटर को सप्लाई हम देने की तैयारी में लग जाते हैं। और अच्छे तरीके से कॉन्टेक्टर को कनेक्ट कर लेना है बढ़िया से, अच्छे तरीके से इसको टाइट भी करना है, ठीक है। और कहीं भी लूज शूटिंग नहीं करना है, बढ़िया से करना है, ठीक है। लूज शूटिंग इलेक्ट्रिकल में ठीक नहीं होता है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल में लूज शूटिंग न करें, हमेशा एकदम बढ़िया से टाइट करना है, बेस्ट, ठीक है। अब देखिए बढ़िया से हो गया। अब उसके बाद से येलो, ठीक है ना, येलो को करते हैं, ठीक है। तो येलो को लेते हैं, येलो में यहाँ पर बढ़िया से येलो को सप्लाई इसमें भी, इसको भी टाइट कर लेते हैं बढ़िया से, ठीक है। अब वायर को कनेक्ट करने में बढ़िया से करके प्लस अच्छे तरीके से इसको देख भी लेना है, कनेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है, बढ़िया से देखना है, ठीक है। बढ़िया से कनेक्शन थोड़ा सा करने में थोड़ा सा दिक्कत तो हो रहा है, लेकिन वायर ज़्यादा है, इससे भी ज़्यादा वायर आपको जो है मिलेगा मशीन में। मशीन में जब आप काम कीजिएगा तो इससे भी ज़्यादा वायर मिलेगा आप लोगों को। ये बात का भी केयर हमेशा रहना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हम इसमें से सिंगल फेस प्रोविंटर को भी सप्लाई देंगे, इसलिए यहीं पे हम एक लूप उठा रहे हैं, ठीक है, सिंगल फेस प्रोविंटर के लिए, ठीक है। अब देखिए बढ़िया से कोई भी काम करिएगा, अब बढ़िया से करना है। अब देखिए ये हमारा सिंगल फेस प्रोविंटर गिर रहा है थोड़ा सा। अब हम इसको क्या करेंगे, अब ब्लैक, यहाँ पर ब्लू, यहाँ पर ब्लैक को दे रहे हैं। आर वाई बी का मतलब ज़रूरी नहीं है कि ब्लू होता है, ब्लैक भी हो सकता है, ठीक है। ये हमेशा ध्यान रखना है कि कंट्रोल में कैसा कौन-कौन से इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होते हैं, ये पावर में कौन-कौन से इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट यूज होते हैं, बढ़िया से सबको अच्छे तरीके से ये देख लेना है। तो अब हम सिंगल फेस प्रोविंटर पर चल रहे हैं। ये हमारा सिंगल फेस प्रोविंटर है जो फेस फेलियर को डिटेक्ट करता है, ओवर वोल्टेज अंडर वोल्टेज इसको ये डिटेक्ट करता है, ठीक है। तो अब हम फेस फेलियर रिले को भी इसको डिटेक्ट करते हैं आर वाई बी, ठीक है ना। तो यहाँ पर यहाँ पर रेड देख लीजिए, एल वन पर रेड, ठीक है, और यहाँ पर एल टू पर येलो, ठीक है, एल टू पर येलो बढ़िया से, और यहाँ पर ये दे देते हैं ब्लू ब्लैक, ठीक है। तीनों को इसको टाइट कर देंगे। और ट्रांसफार्मर को भी हम सब सप्लाई देना है, ध्यान रखिएगा। तो ट्रांसफार्मर का ये वायर है, ये जो ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर का ये वायर है, तो एक जो है हम रेड में दे दे रहे हैं, ठीक है। बढ़िया से देखिए, यहीं से उसको रेड में दे दे रहे हैं। और अच्छे तरीके से अगर पावर ऑन पीरियड में आप काम कर रहे हैं तो ज़रूर जो है आप जो है केयरफुल हमेशा आपको रहना है। इलेक्ट्रिकल वर्क में तो केयरफुल रहना बहुत ज़रूरी है, तो यहाँ पर केयरफुल रहना है। तो यहाँ पर जो है हम ट्रांसफार्मर का भी सप्लाई दे दे रहे हैं, ठीक है। ट्रांसफार्मर का सप्लाई चूँकि दे दे रहे हैं कि वहाँ से हम लोग कंट्रोल का काम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ट्रांसफार्मर का सप्लाई यहाँ पर हम दे दे रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद से जो है ट्रांसफार्मर भी हमारा जो है ट्रांसफार्मर 415 वोल्ट लेगा और यहाँ पर 24 वोल्ट आपको माइन यहाँ पर प्लस और माइनस यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव 24 वोल्ट और 0 वोल्ट जो है हमारा न्यूट्रल, जैसे 0 वोल्ट होता है एक एक तरफ फेस जो आएगा उसमें 24 वोल्ट रहेगा और न्यूट्रल जिसमें आप सप्लाई दे देंगे तो उसमें जो है 0 वोल्ट आपको सप्लाई आएगा, ठीक है ना, जो कि ट्रांसफार्मर के थ्रू ही दिया जाता है, ठीक है, ट्रांसफार्मर के थ्रू दिया जाता है। अब यहाँ पर हम लोग ट्रांसफार्मर और सिंगल फेस प्रोविंटर पर कनेक्शन कर दिए, ठीक है। अब बढ़िया से वायर को सही करके रखना है, वायर जो सही रहेगा तो अच्छे तरीके से काम करना है। अब ध्यान रखना है कि यहाँ पर एकदम अलग अलग वायर है, आर वाई बी यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, टोटल यहाँ पर जो है वायर कनेक्ट हो गया है, ठीक है। एकदम ड्राइंग के अनुसार, जैसे ड्राइंग हमें आप देख रहे हैं यहाँ पर एच बी टी बी, यहाँ पर आप देख रहे हैं एच बी टी बी, ये कॉन्टेक्टर, ये भी कॉन्टेक्टर, उसके बाद से ओवरलोड रिले, तो ये ओवरलोड रिले, और यहाँ पर भी ये कंप्रेसर का कॉन्टेक्टर है। ध्यान में रखिएगा ये चीज़ कनेक्टर है, इसको कनेक्टर बोलते हैं, ये कॉन्टेक्टर, ठीक है ना, कॉन्टेक्टर, ठीक है। उसके बाद से नीचे ये भी ओवरलोड रिले, ये भी ओवरलोड रिले, दोनों कॉन्टेक्टर के नीचे ओवरलोड रिले लगा हुआ है। ये हमारा सिंगल फेस प्रोविंटर, ये हमारा ट्रांसफार्मर जिसको टी आर हम बनाए हुए हैं। अब देखिए ये वाले से हमारा ब्लोअर चलेगा, ठीक है ना। तो पहले ब्लोअर का कनेक्शन हम करते हैं कि ब्लोअर का पॉइंट जो है ये हम यहाँ पर ऑलरेडी बनाए हुए हैं, तो ब्लोअर को कनेक्ट करते हैं सेम सेम, ठीक है ना, R Y B same same connect करते हैं। यहाँ पर देखिए ठीक है, सेम सेम कनेक्ट कर देना है एकदम जैसा भी हो। जो भी फ्रेंड्स इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जो भी लेटेस्ट वीडियो आए वो आपके पास तुरंत पहुंचे। हमेशा किसी प्रकार का कोई भी आपके मन में क्वेश्चन है इलेक्ट्रिकल एसी कंट्रोल टेक्नीशियन में तो कमेंट्स भी करें, हंड्रेड परसेंट जो है आपको रिप्लाई दिया जाएगा हमारे चैनल पर, ठीक है। अब यहाँ पर ब्लोअर, इसके बाद से यहाँ पर कंप्रेसर, ठीक है ना, कंप्रेसर का, तो कंप्रेसर का भी कनेक्शन हम लोग दे देंगे किससे, तो ये ओवरलोड रिले के थ्रू, ओवरलोड रिले के थ्रू वहाँ पर भी दिए हैं, ओवरलोड रिले के थ्रू यहाँ पर भी दे रहे हैं, ठीक है। तो अब जब ओवरलोड रिले के थ्रू हम यहाँ पर कनेक्ट कर दिए, ठीक है, तो कनेक्ट कर देने के बाद से हमारा यहाँ पर जो है वायरिंग कंप्लीट हो जाता है, ठीक है, कंप्लीट हो जाता है। देखिए ओवरलोड रिले में भी ऑटो और मैनुअल से चलाया जाता है, यहाँ पर इसमें सेटिंग करना रहता है, ठीक है ना। तो हमेशा ध्यान में रखना है कि ऑटो और मैनुअल, जैसे अब यहाँ पर जो है हमारा दिख, आप देख रहे हैं ये जो है यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर ब्लोअर मोटर और यहाँ पर कंप्रेसर मोटर, यानी कि ये जो ये जो है हमारा ब्लोअर का, ये है कंप्रेसर का, ठीक है। यहाँ पर हमारा जो है एमसीबी ब्रेकर हो गया, ये एच वी टी वी यानी कि हाई वोल्टेज टर्मिनल ब्लॉक, ये सिंगल फेस प्रोमीटर, ये हमारा ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो यहाँ तक पूरा जो है हमारा ये यहाँ का पावर का वायरिंग डायग्राम कंप्लीट होता है। अब कंट्रोल में हम जो है सिंगल फेस प्रोमीटर और ट्रांसफार्मर से आगे चलेंगे, ठीक है ना। वीडियो चूँकि ज़्यादा लंबा हो रहा है इसलिए हम आपको टेस्ट करके दिखाएंगे, ठीक है। उसके बाद से जो है कंट्रोल का काम किया जाएगा। फ्रेंड्स देखिए हमारे पास मल्टीमीटर नहीं है, लेकिन सीरीज से हम चेक करके आपको बता रहे हैं कि कहाँ से कौन सा पॉइंट सही है या गलत है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर हम सप्लाई जैसे हमारा सही नहीं है, यहाँ पर लगाए सप्लाई चेक करना है सही है कि नहीं, यानी कि एल वन पर लगा दिए तो इस कॉन्टेक्टर के एल वन पर लगाना है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को इसी पर लगाना है। देखिए लाइट ग्लो हो रहा है, ठीक है, ऐसे हम इसको टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अब आगे जो है हमारा जो है इस पर अगर लगाते हैं दूसरे नंबर पे, तो यहाँ पर भी हम दूसरे नंबर पर टेस्ट करेंगे, ठीक है, एक एक करके, ठीक है, पूरा को टेस्ट करेंगे, उसके बाद से ही हम अपना काम करेंगे, ठीक है। आगे पावर सप्लाई के लिए ऐसे हम काम करेंगे। अब देखिए आगे जो है हम आपको बता रहे हैं, ये जो है हमारा सप्लाई जो है कंप्लीट, यहाँ पर वीडियो कंप्लीट होता है। और कंट्रोल का वर्किंग हम आगे आपको बताएंगे सिंगल फेस प्रोमीटर और ये ट्रांसफार्मर से, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है इसलिए इसको दो पार्ट में बनाया जाएगा। जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल को देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें।